नमस्कार, आप सभी को हमारा नमस्कार। हमारे चैनल में फिर से आपका स्वागत है। और सर्दी कम हो गई है और जनवरी का मंथ भी समाप्त होने वाला है, इसलिए मैं अपने गुड़हल की स्पेशल केयर के बारे में आपको बताने जा रही हूँ। सबसे पहले मैं आपसे यही कहना चाहूँगी कि अगर आपने मैं अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ, जिससे मेरे आने वाले हर नए चैनल का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और अगर पुराने हैं तो मेरे चैनल पर लाइक और कमेंट ज़रूर करें, जिससे आप हमारे चैनल को आगे बढ़ाने में मेरी मदद करें। तो चलिए अब मैं आपको बताने जा रही हूँ कि गुड़हल के पौधे में सर्दी के बाद आप ऐसा क्या करें जिससे कि उसमें ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावरिंग आए। सबसे पहले तो जितनी आपकी आपकी गुड़हल के पौधे में पीली पत्तियाँ हो गई हैं, उनको आप धीरे धीरे करके हटा दें, क्योंकि सर्दियाँ, सर्दी का मौसम गुड़हल बहुत सहन नहीं कर पाता और उसकी पत्तियाँ पीली होने लगती हैं। और कलियाँ भी देखिए आपकी सर्दी को ना सहन कर पाने के कारण वो पीली हो गई हैं। तो इन सब कलियों को भी मैं हटाने, हटा दूँगी। और जिससे जब ये, और मैं इसके लिए क्या करूँगी, इसके लिए मैं करूँगी सॉफ्ट प्रूनिंग। तो कैंची ले लिए मैंने और इस कैंची को मैंने सैनिटाइज़ कर लिया है। आपकी कैंची तेज़ धार वाली होनी चाहिए, क्योंकि मुझे लाइट प्रूनिंग करनी है तो बहुत कम से कम मुझे छः से आठ सेंटीमीटर के ऊपर की ब्रांचेस को मुझे कट करना है। तो जब मैं ब्रांचेस को कट करूँगी तो ये ध्यान रखना है कि मैं जो भी ब्रांचेस को कट करूँ वो 45 एंगल पर अपनी कैंची को रखकर कट करूँ, जिससे जो है हमारा जो है प्लांट अच्छे से कट हो और उसमें जो भी फ्ला ब्रांचेस निकले वो अच्छी और स्वस्थ निकले। अगर आप अपने गुड़हल के प्लांट को सर्दियों के बाद भी स्वस्थ और अच्छी फ्लावरिंग पाना चाहते हैं तो सबसे अच्छा उपाय प्रूनिंग है, लाइट प्रूनिंग। हार्ड प्रूनिंग तो हम करते हैं, लेकिन हार्ड प्रूनिंग हम तभी करते हैं जब हमको लगता है कि अब इनको हार्ड प्रूनिंग की आवश्यकता है। अधिकतर हम गर्मियों में हार्ड प्रूनिंग इनकी करते हैं। इस समय मुझे सॉफ्ट प्रूनिंग करनी है, क्योंकि अभी स्प्रिंग सीज़न शुरू हो गया है और इसमें भरपूर कलियाँ आएँगी, तो इसके लिए मुझे इनकी सॉफ्ट प्रूनिंग करनी है और जितनी भी डेड ब्रांचेस हो गई हैं सर्दियों के कारण वो पनप नहीं पाई हैं तो उनको भी मुझे हटाना है। जितनी भी पतली सी ब्रांचेस नीचे से निकल रही हैं उनको भी मैं हटा दे रही हूँ, उनकी भी प्रूनिंग कर रही हूँ, जिससे वो अच्छे से पौधे में अच्छे से खूब अच्छी ब्रांचेस आएँ और पौधा एक नया रूप या नया आकार ले ले। तो मैंने देखिए इसमें सारी ब्रांचेस में थोड़ी-थोड़ी ऊपर से ही प्रूनिंग करी है। ऊपर की ब्रांचेस कलियों को भी हटा दिया है, क्योंकि कलियाँ जो निकल भी रही हैं वो स्वस्थ कलियाँ नहीं हैं, तो इसलिए इन इसको मैं हटा करके जब मैं कटिंग कर दूँगी तो फिर से नई कलियाँ आएँगी, नए बड्स आएँगे और पूरी पूरे गमले में अच्छे से और अच्छी फ्लावरिंग होगी। मेरा ये जो गुड़हल का प्लांट्स है, है ये मेरा देसी गुड़हल का प्लांट्स है और देसी गुड़हल का प्लांट्स है वो भी बारहमासी है, पूरे सालों साल ये फ्लावरिंग देता है। जाड़े में थोड़ी कम कर देता है, लेकिन गर्मियों में तो पूरा फ्लावर से यह मेरा प्लांट भर जाता है। तो देखिए उसकी प्रूनिंग हो गई और मेरे पास एक दूसरा गुड़हल का प्लांट है, इसकी भी मैं प्रूनिंग करने जा रही हूँ। तो इसकी भी मैं सॉफ्ट प्रूनिंग करूँगी। और आप देख रहे हैं सर्दियों के कारण इसकी पत्तियाँ कैसी रेडिश हो गई हैं और येलो येलोइश हो गई हैं। तो सारी पत्तियों को स्वस्थ रखने के लिए पहले तो सारी पीली पत्तियाँ हटानी है और फिर इनकी भी सॉफ्ट प्रूनिंग मुझे करनी है। तो मैं इनकी भी सॉफ्ट प्रूनिंग करने जा रही हूँ। तो जल्दी से सारी सब सारी ब्रांचेस ऊपर से कम से कम आठ सेंटीमीटर की ब्रांचेस को मैं कट करके निकाल रही हूँ। और आपको पता है कि गुड़हल के प्लांट्स को नाइट्रोजन खाद की बहुत आवश्यकता होती है। जब मैं प्रूनिंग कर लूँगी तो उसके बाद मैं इसमें इसकी गुड़ाई करूँगी और गुड़ाई करने के बाद फिर मैं इसमें जैविक खाद, कोई वर्मी कंपोस्ट है, गोबर की खाद है या फिर चाय की पत्ती है, ये मैं इसमें डालती हूँ। तो ये काम मैं पंद्रह पंद्रह दिन पर करती हूँ। इसके अलावा मैं इसमें थोड़ी सी कॉफ़ी भी डाल देती हूँ। देखिए मेरे पास इस समय ये देखिए इसकी प्रूनिंग कंप्लीट हो गई है, लेकिन फिर भी जो इसमें पत्तियाँ हैं मैं वो सारी पत्तियाँ इसकी जो हमें रेडिश दिख रही हैं वो भी मैं सारी निकाल दूँगी। और जड़ों के नीचे, पेड़ के जड़ों के पास जितनी भी पत, सूखी पत्तियाँ हैं सबको आप हटा दीजिए, क्योंकि ये जो है जड़ों में फंगल इन्फेक्शन इन्फेक्शन कर देते हैं, तो जड़ों में कीटाणु पनप जाते हैं और जड़ों को ख़राब कर देते हैं। तो इसके बाद इनको हटाने के बाद मैं अपने पेड़ों की गुड़ाई कर रही हूँ। गुड़ाई करके मैं इसमें डालने जाऊँ डालूँगी अब चाय की पत्ती, जो मेरे घर में चाय बनती है उन्हीं को धो करके मैंने ये चाय की पत्ती को मैंने जो है सुखा के रख लिया है। और इसमें दो, जिस हिसाब से आपका पौधा है, कम से कम दो टेबल स्पून आप इसमें डालेंगे, क्योंकि पौधा बड़ा है तो दो टेबल स्पून आप चाय की पत्ती जड़ों से दूर, थोड़ा सा जड़ों के एकदम पास नहीं डालेंगे, जड़ों से दूर डालेंगे। और उसके बाद मैं फिर इसकी गुड़ाई करूँगी, जिससे खाद और मिट्टी आपस में मिक्सअप हो जाए। जब ये मिक्सअप हो जाएँगे तो क्या होगा कि मिट्टी जल्द सी, मिट्टी में जल्दी से जल्द पूरी खाद के जो भी पौष्टिक तत्व है वो एब्जॉर्ब हो जाएँगे और पौधों तक पहुँचा देंगे। एक बात और ध्यान रखिएगा, जब भी आप खाद डालिए तो उसमें वाटरिंग ज़रूर करनी है। आपको खाद डालने के बाद बिना वाटरिंग करे आप नहीं रहे, क्योंकि खाद और पानी का कॉम्बिनेशन बहुत ही ज़रूरी होता है, क्योंकि खाद डालेंगे तो हम उसमें पानी अवश्य डालेंगे। तो अब इसमें हमें मिट, मिट, जितनी भी महीन जड़ें हैं वो निकाल के हटा दीजिए। उसके अलावा उसके बाद अपने पेड़ों में वाटरिंग कर दीजिए। तो अब मैं वाटरिंग कर रही हूँ, देखिए मैंने वाटरिंग कर दिया है और अब मेरा पौधा बहुत अच्छे से पनपेगा और खूब सारी बर्ड्स निकलेंगी। तो आपको मेरा चैनल कैसा लगा, मेरा वीडियो ये कैसा लगा, अपनी राय कमेंट मेरे कमेंट बॉक्स में डालिएगा। Thank you.